बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम मोहसिन और आप देख रहे हैं Forex Sekho. नेक्स्ट वीक का फोरकास्ट देखते हैं हम कि मार्केट की क्या मूवमेंट हो सकती है। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। यहाँ पे तेईस तारीख से ये नया वीक स्टार्ट हो रहा है और अगला सताईस तारीख तक हम इसको देखते हैं, तेईस मई से लेकर सताईस मई तक। तो किस तरह से मार्केट में मूवमेंट आ सकती है, कौन सी करेंसीज़ कहाँ पे खड़ी हैं और नेक्स्ट आने वाले टाइम में कमोडिटीज़ एंड करेंसीज़ में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। ये वीडियोस एजुकेशनल बेस्ड वीडियोस हैं। यहाँ पे हम किसी भी प्रॉफिट एंड लॉस को के ज़िम्मेदार नहीं और ना ही आपको कहते हैं कि आप किसी जगह पे इन्वेस्ट करें। जस्ट ये एजुकेशनल पर्पज़ वीडियोस हैं जो कि पूरी दुनिया में देखी जाती हैं और आपको अपने हिसाब से जब आप इसको समझें कि आप चीज़ों को कर सकते हैं और अपने कंट्रीज़ के लॉ को देखते हुए आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। तो हम इसको देखते हैं मार्केट की मूवमेंट को। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे देखें कैलेंडर को सबसे पहले फॉरेक्स फैक्ट्री में, तो मंडे जो है कैड की हॉलीडे है, जर्मन इन्फो बिजनेस क्लेम है यूरो में, यानी कि ये हो सकता है, और पाउंड का काफ़ी हाई इम्पैक्ट डाटा है रात को नौ बज के पंद्रह मिनट पे। इसके साथ इसके साथ अगर हम देखें ट्यूसडे को, ट्यूसडे यूरो जिसमें मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई है जो कि काफ़ी इफ़ेक्ट कर सकता है यूरो की जितने भी पेयर्स हैं उनके ऊपर। और अगर हम डॉलर की बात करें तो डॉलर में यूए फेड चेयर की स्पीच है और कुछ मीडियम टाइप के जो इम्पैक्ट्स हैं वो हो सकते हैं। पीएमआई, मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा फ्लैश और ये आपका छः पैंतालीस पे, और इसके अलावा जो फेड चेयर है उसकी नौ बज के बीस मिनट पे जो है वो अपनी स्पीच है। वेडनेसडे को देखा जाए तो वेडनेसडे में न्यूजीलैंड काफ़ी, न्यूजीलैंड डॉलर जो है एनजेडडी वो काफ़ी उसकी मॉनेटरी पॉलिसी है, उसकी स्टेटमेंट है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट कर सकता है। तो न्यूजीलैंड डॉलर को भी आप इसको इस टाइम इस आने वाले वीक में देख सकते हैं कि उसकी क्या मूवमेंट होने वाली है। उसके बाद अगर हम देखें तो ख़ास यूएसडी एफओएमसी मीटिंग मिनट्स हैं और ये इम्पैक्ट कर सकते हैं सारी मार्केट के अंदर और कमोडिटीज़ के ऊपर भी। थर्सडे को बैंक हॉलीडेज़ हैं सी एच एफ में, यूरो में, और इस तरह यूएसडी के अगर देखें तो जीडीपी क्वार्टरली डाटा आता है और ये काफ़ी इफेक्टिव हो सकता है पूरी मार्केट पे, और अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम भी साथ है साढ़े पाँच बजे, तो थर्सडे का एक इम्पॉर्टेंट डे है। उसके बाद अगर फ्राइडे को देखें तो प्राइस इंडेक्स है, कोर पीस प्राइस इंडेक्स, और ये भी काफ़ी हाई इम्पैक्ट डाटा है साढ़े पाँच बजे। तो वेडनेसडे, थर्सडे एंड फ्राइडे को काफ़ी मूवमेंट देखने को मिल सकती है यूएसडी के पेयर में, और बाकी यूरो एंड न्यूजीलैंड डॉलर जो है, न्यूजीलैंड डॉलर जो है वो वेडनेसडे वेडनेसडे को यानी कि 25 मई को काफ़ी इफेक्ट कर सकता है सुबह के टाइम सात बज के सात बजे के टाइम पे, और इसके पेयर्स पे काफ़ी मूवमेंट आ सकती है।
अब हम चलते हैं डायरेक्टली मार्केट के ऊपर, टेक्निकली देखते हैं कि उसके चार्ट्स क्या कह रहे हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं गोल्ड की। गोल्ड इस टाइम जो ट्रेड कर रहा है वो 1846 पे मार्केट क्लोज है और मार्केट की जस्ट नेक्स्ट जो ओपनिंग प्राइसेस हैं वो क्या किस तरफ जा सकती हैं उसको अगर हम देखें तो यहाँ पे आ, मैं मार्कर ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको प्रॉपरली समझा सकूँ कि किस तरह की नेक्स्ट जो है मूवमेंट हो सकती है। नेक्स्ट अगर हम बाइंग का डाटा देखें तो अठारह five eight one eight one five one eight five eight का जो एरिया है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद वन एट एट फोर है और उसके बाद उन्नीस सौ है। मार्केट को आप यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं क्योंकि मार्केट इस तरह की सिचुएशन में थी, आपको नज़र आ रहा था काफ़ी ज़्यादा गोल्ड जो है उसकी प्राइसेस गिरी हैं और यहाँ पे आने के बाद इस जो जो एक पूरे का पूरा एक ट्रेंड लाइन थी उसको इसने ब्रेक किया ऊपर की तरफ, दोबारा से एक छोटा जो एरिया नीचे वाला था उसको रीटेस्ट भी किया। ये पूरा एक इंपॉर्टेंट जोन है जो कि बाइंग सिग्नल प्रोवाइड कर सकते हैं, यानी कि बाइंग एरिया, बाइंग जोन आप इसे कह सकते हैं। अगर मार्केट इस जगह पे नीचे आती भी है तो दोबारा से अगर इस जगह पे आपको कहीं अच्छे अपॉर्चुनिटी मिलती है तो मार्केट इसी तरह से ऊपर जा सकती है। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे ही अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है देखने में। अगर ये ये वाला एरिया है यानी कि 1858 का एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है, अगर इस एरिया से ब्रेक करती है तो मार्केट दोबारा से बाइंग पोजीशन ले सकती है 1885 तक और या फिर 1900 की भी तरफ रेंज जा सकती है। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। गोल्ड जब तक अपना लो ब्रेक नहीं करता, यानी कि 1800 का लेवल जो इसने लास्ट पे लगाया, अगर मैं यहाँ पे एग्जैक्टली आपको प्राइस बताऊँ तो 1800 का ही लेवल है। 1800 को जब तक गोल्ड इस टाइम अभी ब्रेक नहीं करता, इसके नीचे क्लोजिंग नहीं देता, तो सेल आपने नहीं देखना। आप जब भी इसके डिप पे आती है तो बाइंग की अपॉर्चुनिटी को देख सकते हैं, ढूंढ सकते हैं। तो गोल्ड में बाय होने के चांसेस हैं। जो गोल्ड की प्राइसेस हैं वो जो है ना वो अप ट्रेंड में जा सकती हैं, बाइंग की तरफ जा सकती हैं। उसके बाद अगर हम बात करें कैनेडियन डॉलर की, तो कैनेडियन डॉलर उसी तरह से मौजूद है जो कि हमने लास्ट में भी देखा था और इसी चीज़ को हम फॉलो कर रहे थे लास्ट। ये वाली जो ट्रेंड लाइन जो एक एरिया बनाया था, ये वाला एरिया अगर आपको याद होगा तो ये हमने लास्ट टाइम ड्रा किया था और इस जगह से सेल का आपको मैंने बोला था लास्ट। अगर आप इसका फोरकास्ट देखेंगे तो अगेन जब तक मार्केट इस सिचुएशन में है ये अपने लो को टेस्ट कर सकती है, यानी कि 1.2721 की तरफ मार्केट जो है तो दोबारा आ सकती है। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस एरिया में सेलिंग का। हाँ, अगर इससे ऊपर ब्रेक होती है, मार्केट मूव करती है तो ये फिर बाइंग अपॉर्चुनिटी, लेकिन यहाँ पे ज़्यादातर चांसेस जो कैड के नज़र आ रहे हैं वो मज़ीद सेल होने के चांसेस हैं। उसकी वजह क्या है यूएसडी कैड के, और यहाँ पे अब अगर आप देखें तो एक पैटर्न बना हुआ है, ये ये एक पैटर्न है जो कि ये एक आपके नेक लाइन थी, इसको इसने ब्रेक किया, नेक लाइन को टेस्ट किया, दोबारा से इसने इसको ब्रेक किया नीचे की तरफ, फिर दोबारा, तो इस तरह की मूवमेंट जो है ना वो आप देखने को मिल सकती है।
इसमें जो सेलिंग अपॉर्चुनिटी है वो देखी जा सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं ऑयल की। ऑयल पूरी दुनिया में आपको पता ही है कि ऑयल की प्राइसेस काफ़ी ऊपर गई रही हैं, 116 डॉलर फी बैरल के ऊपर और 109 डॉलर अभी मार्केट चल रही है। अगर हम इसके डेली के चार्ट को देखें, खासतौर पर वीकली के चार्ट को देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको कुछ चीज़ें नज़र आती हैं और इस चार्ट के हिसाब से अगर हम देखें तो ऑयल की प्राइसेस मज़ीद ऊपर जा सकती हैं और ऑयल की प्राइसेस बढ़ने के चांसेस हैं, जो कि अगर आप देखें तो 123 और या 123 और ऑयल ने जो अभी तक का हो लगा, लो हाई लगाया सॉरी वो वन टू सिक्स डॉलर फी बैरल है और वन टू सिक्स डॉलर फी बैरल की तरफ मार्केट जो है वो लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करें तो ये वाली जो एक वीकली कैंडल आप देख सकते हो बहुत ही एक अग्रेसिव किस्म की डोजी है, जो कि यहाँ पे सेलर आए लेकिन सेलर्स काफ़ी बुरी तरह से रिजेक्शन मिली है उनको और मार्केट दोबारा से जहाँ पे ओपन हुई थी वहीं पे जाके क्लोज हुई है और अगली पूरे वीक की कैंडल इस तरह की अनडिसीजनल आप इसको बोल सकते हो। और अगर इसका हाई ब्रेक होता है कैंडल का तो ये काफ़ी मज़ीद मूवमेंट की तरफ बाइंग में जा सकती है। तो ऑयल जहाँ तक नज़र आ रहा है, ऑयल की जो ज़्यादातर चांसेस हैं वो मज़ीद बाइंग होने के हैं और ख़ास तौर पे अगर मार्केट 116 क्रॉस कर जाती है तो फिर ये अपने दोबारा से हाई यानी कि वन टू थ्री डॉलर फी बैरल की तरफ या फिर इसके हाई को भी ब्रेक करके ऊपर जा सकता है ऑयल। लेकिन फ़िलहाल की सिचुएशन के हिसाब से आई थिंक सो ऑयल मज़ीद जो है वो बाइंग की अपॉर्चुनिटी रखता है। ऑस्ट्रेलियन डॉलर एंड यूएसडी की बात की जाए तो ये लास्ट वाले ही लास्ट वाले आपके साथ जो हमने शेयर किए थे लेवल्स, उसी लेवल के ऊपर मार्केट मौजूद है। यहाँ से इसने बाइंग अपॉर्चुनिटी ली थी और दोबारा से अब इसके ऊपर ट्रेड कर रही है मार्केट। तो इसी को अगर हम यहाँ पे एक और ट्रेंड लाइन भी ड्रा करते हैं, इसके लिए ट्रेंड लाइन को ड्रा करने के लिए लाइन एंड ये वाली आप लाइन चार्ट करने के बाद आप अगर इसको ड्रा करेंगे तो आपके पास एग्जैक्टली एक एरिया बन जाता है। कैंडल स्टिक को ओपन कर लें एंड अब अगर आप इसको देखेंगे तो ये मार्केट इस तरह की सिचुएशन बना रही है और इसी तरह से ये बाय की तरफ मार्केट ऑस्ट्रेलियन डॉलर की मार्केट मूव कर सकती है। जैसे मैं आप लोगों से कभी कोई चीज़ छुपाई नहीं है, आप मेरा मकसद हमेशा आपको एजुकेशन प्रोवाइड करना है ताकि आप लोग लॉस ना करें और आप इससे बेनिफिट उठा सकें। तो उसी हवाले से मैं आपको सारी चीज़ें लाइव मार्केट में बता रहा हूँ कि आप इसको सीखें और देन आप इसको ट्रेड करें। जीपीपी पाउंड जीपीपी जो है यूएसडी यानी कि पाउंड वर्सेस यूएसडी की बात की जाए तो ये हम डेली डेली के अगर हम चार्ट की बात करें तो ये उसी तरह की सिचुएशन है। मार्केट ने अपना एक बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल था, बहुत उसको ब्रेक किया था, नीचे आई अपने लो पे एंड देन इस जगह पे कहीं आती है रिजेक्शन मिलती है तो अगेन सेल की जानिब मार्केट जो है वो मूव कर सकती है। इसके बाद U S D J P Y की बात करें, U S D J P Y same उसी जगह पे मौजूद है अपने एक सपोर्ट के ऊपर। अगर इस सपोर्ट को ब्रेक करता है तो फिर ये सेल होगा, अदरवाइज इसके ऊपर होल्ड करता है जैसे अभी इसने कर रखा है तो फिर ये बाइंग की तरफ भी जा सकती है मार्केट। तो ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है, इसका वेट करें कि क्या इसमें होता है। नेक्स्ट छोटे टाइम फ्रेम के अंदर आप इसको मज़ीद जो है वो कंफर्मेशन जो है वो देख सकते हैं कि क्या कंफर्मेशन है। वैसे अगर ये ब्रेक करते तो फिर एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है जो कि आप इस तरह की पोजीशन में देख सकते हो ये। लेकिन इसके ब्रेक होने तक आप सेल ना करें, वेट करें, अच्छा सेल एरिया आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो सकता है। उसके बाद हम बात करते हैं जनाब next pair euro USD. Euro USD का डाटा भी है, तो यूरो यूएसडी में अगर हम डेली का चार्ट देखें तो कुछ इस तरह की सिचुएशन है, अपने लो पे मौजूद है। कोई क्लियर पिक्चर अगर हम वीकली में देखें तो बहुत क्लियर पिक्चर है। आ, आपको मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि बहुत स्ट्रॉन्ग अपने सपोर्ट पे मौजूद है, वीकली सपोर्ट है इसका और ये काफ़ी बड़ा सपोर्ट है। और जैसे कि इसने पूरे वीक में ग्रीन सैंडल कैंडल बनाई है और अगर इसको दोबारा से अभी ग्रीन कैंडल बनती है तो स्टॉप लॉस विद लो, यानी कि यहाँ पे आप स्टॉप लॉस रख के तो आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए बाय यूरो यूएसडी को कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छे लेवल पे यूरो यूएसडी मौजूद है। आप इसका देख सकते हैं सपोर्ट काफ़ी अच्छी जगह पे मौजूद है और यहाँ पे काफ़ी जो है ना वो चांसेस हैं। अब हम न्यूजीलैंड डॉलर की बात करें क्योंकि उसका काफ़ी डाटा है इस टाइम, तो हम यहाँ पे करते हैं N Z D U S D, उसके पेयर को अगर हम देखें तो न्यूजीलैंड डॉलर का भी हम चार्ट जो है ना वो देख लेते हैं क्योंकि काफ़ी डाटा उसके ऊपर मौजूद है तो वो किस तरह की पोजीशन में है। मंथली सबसे पहले, क्योंकि ये नया चार्ट है, नया पेयर है, तो हम सबसे पहले इसके मंथली चार्ट को देखेंगे। यहाँ पे अगर आपको एक नज़र आ रहा होगा तो कोई बहुत ही एक अच्छी पैटर्न है। लाइन चार्ट करें, लाइन चार्ट करने के दौरान आप इसकी लाइन को ड्रॉ करेंगे ऐसे, कुछ ऐसे भी कर सकते हैं। वैसे ये बहुत लंबी यानी कि पीछे लाइन है, फोरकास्ट है, तो आप इनको भी इस तरह से कर सकते हो। ये लास्ट दो पॉइंट जो हैं वो भी आप जोड़ जोड़ सकते हैं क्योंकि ये 2009 का डाटा है तो काफ़ी बड़ा डाटा है, ज़रूरी नहीं है कि हम पीछे से डाटा लें। तो अगर इस जगह पे मार्केट कहीं पे आती है, होल्ड करती है, तो आप यहाँ से बाइंग अपॉर्चुनिटी को देख सकते हैं। वीक अगर हम मंथली को देखें तो मंथली में ऑलरेडी इस एरिया से इसने रिजेक्शन दी है और रिजेक्ट हुआ है, लेकिन हम वेट करेंगे इस एरिया पे और अगर न्यूज़ आने से पहले मार्केट इस एरिया पे आती है और इसके बाद हम यहाँ से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी जो है ना वो देख सकते हैं। आपको नज़र आ रहा होगा वीकली में इसने पिछले पूरे वीक इस एरिया को रिजेक्ट किया, बट इस लेवल पे अगर आकर रिजेक्ट करता है या इस तरह की कुछ सिचुएशन बनती है तो ये बहुत एरिया एक बेस्ट एरिया है फायर बाइंग के लिए। फ़िलहाल आप इसका वेट करेंगे, छोटे और टाइम फ्रेम में देखते हैं इसको।
तो बाइंग अपॉर्चुनिटी जो है ना वो आपको देख ढूंढनी है, क्योंकि लॉन्ग टर्म जो है ना वो बड़े एक लो लेवल पे मौजूद है। तो ये है, साथ डाटा पे भी डिपेंड करता है। और यहाँ पे अगर हम डेली के चार्ट को देखें तो डेली में एक सेल पोजीशन भी है। अगर इस एरिया को ये होल्ड करता है, नीचे रिजेक्ट करता है, तो हो सकता है ये फिर अपने जो मंथली लो है उसको ब्रेक भी कर जाए, यानी कि जो उसकी एक मंथली ट्रेंड लाइन है उसको ब्रेक भी कर जाए, तो काफ़ी बड़ा जो है ना वो इसमें डाउन भी देखा जा सकता है। बट ये काफ़ी फंडामेंटली भी मूव कर सकता है, इसलिए न्यूज़ के साथ इसको मिक्स अप करना पड़ेगा। आप न्यूज़ पे डिपेंड है, अगर इसके हक में आती है, साथ पीछे एक मेजर सपोर्ट मंथ की आ रही है, अगर उसके ऊपर वो सपोर्ट लेता है तो ये काफ़ी अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है मार्केट में और आप अच्छा बेनिफिट लॉन्ग टर्म के लिए उठा सकते हैं। तो आपने मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है कि किस तरह से आपको ये फोरकास्ट लगा है और आप किस तरह की सिचुएशन देख रहे हैं। लाजमी टाइप करिएगा। अगेन कहना चाहूँगा कि हम किसी भी प्रॉफिट एंड लॉस के जो है ना वो आपके ज़िम्मेदार नहीं है। जस्ट एजुकेशनल पर्पस वीडियोस बना रहा हूँ मैं, और ताकि लोगों को, लोग इससे सीख सकें। ऐसा नहीं है कि आप किस जगह पे इन्वेस्ट करें या इस तरह से, आप बिना सीखे कभी भी ट्रेडिंग में इन्वेस्ट ना करें क्योंकि बहुत रिस्की मार्केट है। और सीखें इसको, प्रैक्टिस करें, देन आप इसके ऊपर अपना जो है ना वो अपने हिसाब से अपने आप को देखते हुए आप इसमें ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।